नमस्कार, just two minutes with Rahul Nagda में आपका स्वागत है। जैसे कि हम सब जानते हैं, रोज Corona के केसेस बढ़ रहे हैं। हम लोग भी इस बीमारी से बचने के लिए सारे सेफ्टी मेथड्स फॉलो करते हैं। खास करके हम लोग हमेशा मास्क पहने रहते हैं। लेकिन मास्क को डिस्पोज करते वक्त क्या हम सही तरीका फॉलो करते हैं? मास्क को सही तरीके से डिस्पोज करना भी उतना ही जरूरी है जितना कि उसे पहने रहना। डिस्पोजिंग की मेथड जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहना और अगर वीडियो सही लगे तो दूसरों के साथ भी शेयर करना। ये अच्छी बात है कि हम लोग पब्लिक प्लेसेस में फिजिकल डिस्टेंसिंग या सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हैं और मास्क भी पहने रहते हैं। आपने भी देखा होगा कई बार used mask रोड पर पड़े रहते हैं। यूज किए हुए मास्क को रोड पर फेंकना गलत बात है। हमें स्वच्छता का ख्याल रखना चाहिए। हम पेशेंट हो या ना हो, हमारे यूज किए हुए मास्क पर जर्म्स रहते हैं और ये जर्म्स 48 टू 72 आवर्स के लिए एक्टिव रहते हैं। रोड पर पड़े मास्क को डिस्पोज करने के लिए सफाई कर्मचारियों को उसे टच करना पड़ता है। कई बार बच्चे भी खेलते वक्त अनजाने में इसके कांटेक्ट में आ सकते हैं और ये जर्म्स फैल भी सकते हैं। इसलिए मास्क को डिस्पोज करने से पहले उसे ठीक से वॉश करें, उसे सुखा लें और 72 आवर्स के लिए एक पेपर बैग में डाल के रख दें। Ministry of health and family welfare की एडवाइस के हिसाब से मास्क को डिस्पोज करने के लिए यदि उसे जला दें या फिर उसे कट करके एक गहरा खड्डा खोद के उसमें डाल दें और खड्डा बंद कर दें। कट इसलिए करना है ताकि वो रीयूज ना हो सके। अगर ये वीडियो सही लगा हो तो लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें। अपने आसपास सफाई का ध्यान रखें और स्वच्छता का पालन करें। इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें और भी अच्छे वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिले। जय हिंद।